कि यम्ता वहां में इज़ा साथ कौन बोला कि यम्ता वहां में आपको हाँ परिछे थे ना एक गाम एक आदली हम को शुकर हैं तो आहीं डीयम साथ नमश्कारा के साथ मैं रोहत कुमार आफे नियुजफोनेशन पर बिहार के सासा राम के डीयम सहाब अचानक से बच्चों के जब बीच पहुँचे तो बच्चों ने उन्हें पहचान लिया इसके बाद डीयम ने जब बच्चों से पूछा कि आपको मालूम किसे चला कि मैं डीयम हूँ तो फिर बड़ा गजब सा हुआ है पहले हुआ क्या ये वीडियो दें बच्चों की आपको हां ये जबाद हेला विणी घराथे तैन आपको हुआ ऐनक ये अध रीयम सही कहां रधाइ नीं सोव टापके मैं लिए तवी देना है कि बताओ का बात के बचा बताओ सर हम लोग के असकूर में 380 माचा आ हैं दो मास्टर हैं दो मास्टर हैं तूण निखी है बच्छा कितना है 380 तो प्रविशल को करने के अपने नोखें नास के लिए जाने जाते हैं कभी हर घर नल जलका योजना को लेकर के जाच करने के लिए खुद 32 फीट उची ठंकी पर चड़ जाते हैं तो कभी ग्रामीनों की समस्या जानने के लिए रात्री में ही गाउं में रुख जाते हैं DM धर्मेंदर कुमार अचानक से जिले के सुदूर वर्ति गाउं और रोहतास गड़ पंचायत के एक सरकार स्कूल में पहुंचे जहां DM ने स्कूल के बच्चों से बात की बच्चों ने भी DM से दिल खुल कर बात की और अपने समस्याएं बताई बच्चों से मिलने के बाद DM ने कहा कि वहां के सेच्चकों के समस्याएं सामने रखी गई हैं बच्चों ने बताया है कि स्कूल में 400 के करी बच्चे हैं लेकिन सिख्चकों के संख्या जो है वो सिर्फ दो है इसे मामले को लेकर कि जिला सिच्छा अप्राधिकारी को इसा मस्या को दूर करने का निर्देश दिया गया है दियम धर्मेंदर कुमार ने कहा है कि बच्चों से बात करने से सचाय का पता चलता है ऐसे हम लोग तक यही सही सूचना नहीं पहुँच पाती है बच्चों से बात कर सही बात का पता चलता है तो दियम धर्मेंदर कुमार जो हैं हमेशा सुर्ख्यों में रहते हैं पिछले एक दीर महीनी में देखें तो कई ऐसी घटनाएं हुई हैं जिसमें वो चर्चा में आ गए हैं कभी अचानक से नलजल यूजना की पाई टंकी पर वो चहड़ करके पानी की गुनवत्ता देखते हुए निज़र आते हैं तो दूसरी तरफ जो है कई बार DM सहब जो है सासाराम जिले का वहां पहुंचे वहां के सरकार स्कूल में जहां पर करीब 400 बच्चों की मौजूदगी में उन्होंने बच्चों से उनके समस्याओं को सुना और उसके बाद तत्काल आदेश दिया कि इन समस्याओं को तुरांद दूर किया जाए क्या कुश धर्मिंद्र कुमार के सामने जो के DM है सासाराम के उनके सामने हुआ और बच्चों ने किस तरीके से अपने समस्याओं से उनको अव्यत करा है छोड़े जाते हैं आपको उस पूरे वीडियो के साथ वो जो था रोहतास व्लॉक के रोहतासगर जो है ग्राम पंचायद वहां पे था रोहतासगर ग्राम पंचायद जीले का सबसे सुदूर एरिया है और वहां पे जो है सिख्चको की समस्यां हम लोगे संग्यान में रखी गई है वहाँ के अस्थानियवी द्याले के बच्चों के साथ जब मेरा समवाद हुआ तो उन लोगों ने रखा कि वहाँ पे लगवख 400 के आसपस बच्चे हैं और दो ही सिच्छक है और वहाँ की वहाँ की वहाँ की है कि जो सिच्छक हैं वही नीचे से यानि की जो हिली एरिया है वहाँ पे नहीं रहते हैं और जो समतल एरिया है वहाँ से उपर जाते हैं तो मतलब बाकी समस्याइन उनके साथ जो है रखी गई है तो मेरे दोरा जिला सिच्छा पदाधिकारी को जो है निरेश दिया गया है कि दो सिच्छकों का डेपोटेशन वहाँ पर उनके दोरा हो और उसमें हम लोग जो है वोलन्टियर को ले रहे हैं कि यदि कोई सिच्छक वोलन्टियर हैं तो वो लोग वहाँ पर जाए हम लोग डिप्टेशन उनके दोरा जो है हो जाएगा इसमें सबसे अच्छी बात क्या होती है कि जब आप जो है सीधा जो है स्टुडेंट से बच्चों से संबाद करते हैं तो वो जो है बातों को जो रखते हैं सच्चाई क कि और हम लोग उनकी समस्याओं का जो है निदान है कि अधर आपको हां बाइचे से ना एक गाम एक आदमी आम को सका है तो आई डीम सा है अधियां साभी का गाम है शर्ड़नाश बच्काई कोपले हैं लोग ना एक भापकाई अर्ड़नाश ना एक आपक ए रिजाओ फिर ना उन्या परता है अन्यारी है वाचे जो जागा जोड़नाश ज्बचाई साहि जारा ज़ोर्ज़नाश ज़जगर पुर्णाओं लिए पूर्णाओं अडिया सूना इसारी एक सेर्ट कलास्ताओं पूर्णाओं अडिक्षा शरीएगा बेचने हैं बटा हम लोग पार तूमीं सॉलतर अच्छा से शिक्ने हां मूझ एलिक हो ना जैजी था हम इसके लगिया तूमकों खेलता आजा देना तूम नाहीं थाईसा लगिया था छोड़ी था छलाग कहा है था छलाग कहा है था अधा गयल में निफढ़ था झाल झाल